नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर वन रिजल्ट की सीरीज चल रही है तो उसके अंदर M M P industry limited का क्वार्टर वन का रिजल्ट फ्राइडे के दिन आया था। फ्राइडे के देर रात आया था। रिजल्ट का आउटकम कैसे निकल के आया और आगे trading का सेशन कैसे रहने वाला है, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो आज है सत्रह जुलाई और दिन के दो बज के तीस मिनट और मार्केट बंद है क्योंकि वीकली ऑफर संडे है। तो पहले मैं कंपनी को ओवरव्यू दे देता हूँ, फिर उसके बाद इसका मार्केट कैप एनालाइज करेंगे, फिर आगे trading सेशन के बारे में बात करते हैं। देखिए कंपनी के बारे में बात करते हैं, कंपनी का नाम मैं बताता हूँ, एमएमपी का पूरा नाम क्या है, Maharashtra metal power powders limited. Maharashtra metal powders limited. तो कंपनी का नाम से समझ आ रहा है मेटल पाउडर्स की बात कर रहे हैं, तो कंपनी का काम ही है ये मेटल पाउडर्स बनाना, एल्युमिनियम के पाउडर्स बनाना, उससे प्रोडक्ट्स और वेल्डिंग के अंदर काफ़ी चीज़ों के अंदर एल्युमिनियम के प्रोडक्शन का काम यूज़ होता है। तो कंपनी काफ़ी अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रही है, कंपनी काफ़ी अच्छे प्रोडक्शन के साथ कंपनी काम करती है और कंपनी प्रोडक्शन और फैक्ट्री लेवल भी काफ़ी अच्छा है और महाराष्ट्र के अंदर इनका काफ़ी बड़ा वेंचर सेगमेंट काम कर रहा है। तो M M P only B N S C base registered company है। तो देखिए इसका जो कंपनी का ओवरव्यू मैंने आपको समझा ही दिया मोटा मोटा, ज़्यादा एक्सप्लेन। एल्युमिनियम के प्रोडक्ट्स बनाना, पाउडर प्लास्टिक प्लेट्स बनाना, एल्युमिनियम से रिलेटेड जितने प्रोडक्शन होता है उसका कंपनी काम करती है। मेनली कंपनी जो काम है एल्युमिनियम के पाउडर्स जो बनाते हैं उसका सेगमेंट का काम करते हैं। आप देख सकते हैं इस तरह के वायर्स एल्युमिनियम के, इस तरह के पाउडर्स, ये इनके प्रोडक्ट है, ठीक है। क्रैकर्स के अंदर एल्युमिनियम का यूज़ होता है, फायर्स के अंदर एल्युमिनियम का यूज़ होता है, सेल्स के अंदर काफ़ी चीज़ों में एल्युमिनियम का यूज़ होता है, एल्युमिनियम पाउडर का यूज़ होता है। कंपनी काफ़ी अच्छे रिसर्च एंड आर के साथ काम करती है। तो हम चलते समझते हैं इसका क्वार्टर वन रिजल्ट कैसा है, आगे trading कैसा रहने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए एमएमपी इंडस्ट्री लिमिटेड तो only NSE based registered company है। देख सकते हैं आप इसका जो क्वार्टर वन का रिजल्ट आया था वो देर रात आया था, यानी मार्केट बंद होने के बाद आया, जिसके चलते इसके अंदर जो मूवमेंट देखना था वो देख सकते हैं आप। देख सकते हैं बाजार बंद होने के बाद फ्राइडे के दिन आया था और बाजार बंद होने के यानी साढ़े पाँच बजे इसका आउटकम निकल के आया। तो बाजार बंद होने के बाद तो कल सैटरडे था, आज संडे है, मार्केट मंडे ओपन हो गई, तो मंडे मार्केट के आगे कैसा रहना trading है उसके बारे में बात करते हैं। ये देखिए इनकी जो अर्निंग्स है वो लैक्स के अंदर है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट कैसा रहा। देखिए एमएमपी इंडस्ट्री लिमिटेड इसका मार्केट कैप आज के डेट में चार सौ छह करोड़ रुपए का, stock पे चल रहा है इसका सत्रह पॉइंट वन का, stock आर ओ सी इसका चल रहा है चौदह पॉइंट छः परसेंट का, बुक वैल्यू इसके पिचासी रुपये पाँच पैसे के, रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका ग्यारह ग्यारह पॉइंट एट परसेंट का है, डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया है जीरो पॉइंट सिक्सटी थ्री परसेंट का, फेस वैल्यू इसका दस रुपये का है। अब देखिए कंपनी क्या कर रही है, एक्सपेक्टेड कर रही है क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे देने की, और कंपनी ने अपना कर्जा दिन देने के दिन है वो तिरपन पॉइंट साठ से घट के सीधा बयालीस पॉइंट सत्रह हो चुके हैं। ये इंप्रूवमेंट दिखाया कंपनी ने, बाकी कंपनी आज भी कर्जे में चल रही है।
अब देखिए इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट की बात करें जून 2022 की, तो इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई 148 करोड़ रुपए की, ऑपरेशन प्रॉफिट निकल आया सात करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट निकल के आया फोर पॉइंट अठारह करोड़ रुपए का, अर्निंग पर शेयर one point sixty five का निकल के आया। अब देखें लास्ट लास्ट क्वार्टर सेल थी एक सौ तिरपन करोड़, वो घट के हुई है एक सौ अड़तालीस करोड़। सेल में थोड़ा बहुत डिफरेंशियल देखने को मिला quarter quarter by. Last quarter operation profit चौदह करोड़ था, वो घट के सीधा सात करोड़ हुआ, यानी फिफ्टी परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिला है। और वहीं नेट प्रॉफिट भी आठ पॉइंट चालीस से घट के सीधा चार पॉइंट अट्ठारह हो चुका था। नेट प्रॉफिट में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। अर्निंग पर शेयर भी थ्री पॉइंट थर्टी वन से घट के वन पॉइंट सिक्सटी फाइव हो चुका है। तो ये डाउनफॉल देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर वाइज। अब चलते ईयर ईयर वाइज कंपेरिजन करते हैं जून 2021, तो लास्ट ईयर सेल थी छियासी पॉइंट तेरह करोड़, वो बढ़ के हुई एक सौ अड़तालीस करोड़। ऑपरेशन प्रॉफिट आठ पॉइंट पंद्रह से घट के बढ़ बढ़ घट के सीधा सात को हुआ है। साथ ही साथ नेट प्रॉफिट भी फोर पॉइंट अस्सी से घट के सीधा चार पॉइंट अट्ठारह करोड़ हुआ है। और अर्निंग पर शेयर भी 1.89 से घट के सीधा 1.65 हुआ है। देखिए जून क्वार्टर ये रिवाइज कंपैरिजन करता है, ये रिवाइज सेल में बड़ा देखने को मिली है, but operation profit net profit में डाउनफॉल देखने को मिला, वहीं अर्निंग पर शेयर के अंदर भी डाउनफॉल देखने को मिला है। तो आप देखिए इसमें ये रिवाइज क्वार्टर क्वार्टर वाइज डाउनफॉल देखने को मिला है, तो रिजल्ट तो है खराब क्वार्टर क्वार्टर वाइज और ये रिवाइज, इसका इंपैक्ट आपको कल के दिन देखने को मिलेगा इस शेयर के अंदर। आगे का मूव कैसा हुआ अभी तो थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए रिजल्ट आने से पहले शेयर के अंदर कैसा मूवमेंट था वो समझते हैं पहले। तो देखिए रिजल्ट आने से पहले एमएमपी mmpindustriesltd, तो रिजल्ट आने से पहले 0.69% की तेजी लगा के बंद हुआ। ओपन होता है एक सौ अट्ठावन रुपये साठ पैसे पे, हाई मारा एक सौ बासठ रुपये चालीस पैसे का, लो मारा इसने एक सौ अट्ठावन रुपये पचपन पैसे का, फिफ्टी टू हाई है इसका दो सौ बयासी, दो सौ अट्ठासी, अट्ठाईस पॉइंट पैंतीस पैसे का, फिफ्टी टू लो है इसका एक सौ इकतीस रुपये दस पैसे का। पाँच दिन के अंदर शेयर ने अभी तक हमारे को जीरो पॉइंट सैंतीस परसेंट की तेज गिरावट दिखाई है। वन मंथ के अंदर साढ़े आठ परसेंट गिर चुका है, सिक्स मंथ के अंदर साढ़े पंद्रह परसेंट गिर चुका है, ईयर टू डेट के अंदर भी साढ़े सात परसेंट की तेजी दिखाई है। यानी लगातार छः महीने से शेयर ने अच्छी खासी डाउनफॉल दिखा चुका है और अपने फिफ्टी टू लो के आसपास ही जा, जाने को तैयार है, क्योंकि रिजल्ट खराब है तो फिफ्टी टू लो के आसपास डेफिनेटली जाएगा। तो अब इसके अंदर आपको करना क्या है वो आपको बताता हूँ। देखिए मैंने डेली चार्ट ओपन करा, डेली चार्ट पे एक डाउनफॉल का ट्रेंड चल रहा है शेयर के अंदर और चार्ट पे ना कहीं पे सपोर्ट नजर नहीं आ रही है। देखिए कल के दिन यानी फ्राइडे के दिन इसमें रिबाउंड होने की कोशिश की गई है, देख सकते हैं आप लगातार यानी कि 12 जुलाई से लगातार कंसिस्टेंसी में गिरावट हुई, बट फ्राइडे के दिन रिजल्ट का इंपैक्ट के चलते इसमें तेजी का मूवमेंट बना, बट रिजल्ट आया खराब। रिजल्ट खराब आने के बाद वजह से क्या होगा, इसके अंदर देखिए एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है हमारे को। ये मुझे लगता है ये यहाँ से एक डेढ़ सौ के लेवल पर जल्दी देखता नजर आएगा, क्योंकि यहाँ से एक भी सपोर्ट यहाँ जो भी वो ब्रेक होगी कल के दिन, क्योंकि रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिला है डेढ़ सौ के लेवल पर। अगर ये होल्ड हो जाता है, अगर वहाँ से रिबाउंड करता है तो आपको इसमें इन्वेस्ट कर सकता है, अदरवाइज आपको इसे अवॉइड करिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता ये अगर ये डेढ़ सौ का लेवल होल्ड करा वहाँ से रिबाउंड हुआ तो डेफिनेटली इसमें बाय कर सकते हैं आप, नहीं तो इसमें आपको एक सौ चालीस तक के लेवल भी देखने को मिलेंगे शॉर्ट टर्म के अंदर, क्योंकि गिरावट की इसमें क्योंकि गिरावट इसमें डेफिनेटली होगी, क्योंकि देख सकते हैं आप ये 100 डेज, 200, 150 साथ ही 21 डेज के एमए के ऊपर नीचे जा चुका है शेयर और काफ़ी ज़्यादा ही अपने 50 लो के आसपास ट्रेड करने को तैयार है। ये 50 लो के आसपास से ही रिबाउंड करेगा तो आप वहाँ से इसमें फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। अभी के लिए आपको अवॉइड करना है, आपको छोटा मोटा लॉस और तो निकल जाइए, क्योंकि जल्दी आपको 150 का लेवल अगर होल्ड कर जाता है वहाँ से रिबाउंड होगा, नहीं होल्ड कराते 140 पे, 140 नहीं होल्ड कराता फिर 130 के आसपास जल्दी ट्रेड करता नजर आएगा। बाकी इसमें गिरावट डेफिनेटली होगी कल के दिन। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.